चलिए, good evening to all of you my dear students. मैं Kuldeep Srivastava A K education online channel पर आप सभी का धुआंधार तरीके से स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोगों से वादा किया गया था कि हम लोग जो है भारतीय संविधान और राज्य व्यवस्था पर बहुत बहुत ज़बरदस्त तरीके से बात करने वाले हैं, ठीक है ना। क्योंकि आपको बताया जा चुका है एके है तो ओके है, उसी दिशा में हम लोग ज़बरदस्त तरीके से बात करने वाले हैं। My dear students, आपके सामने टॉपिक है, ठीक है ना, भारत भारतीय संविधान की विकास यात्रा, the journey of constitution development of India. तो आइए हम लोग बात करेंगे the journey of constitution development of India. ये जो टॉपिक है my dear student, ये किसी भी एग्जाम के लिए मोस्ट बेनिफिशियल है, चाहे हम यूपीएससी की बात करें, चाहे हम पीएससी की बात करें, चाहे हम यूपीएसआई की बात करें, चाहे हम यूपीपी की बात करें, चाहे हम एसएससी की बात करें, चाहे हम लेखपाल की, रेलवे, किसी भी एग्जाम की बात करें, तो I think it's a more beneficial topic for all for all exams. My तो my dear students, हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा हम लोग कुछ संवैधानिक विकास की बातों को समझते हुए फिर हम लोग सीधा सा कुछ क्वेश्चंस पर बात करेंगे, है ना। तो my dear student, basically देखिए होता क्या है, इसकी बहुत लंबा इतिहास है, है ना। और चूंकि अब हम लोग जब प्रॉपर क्लास में आएंगे तब अच्छे से बात किया जाएगा। तो जो संवैधानिक विकास की my dear student जो शुरुआत होती है वो अंग्रेजों के भारत आगमन से होती है। तो होता क्या है, जब अंग्रेज भारत आते हैं, व्यापार व्यवसाय करते हैं, व्यापार व्यवसाय का जो है विस्तार करते हैं, फिर क्या करते हैं, अपने व्यापारिक केंद्रों की स्थापना करते हैं। फिर क्या होता है, कुछ ऐसी परिस्थितियां घटती हैं जिससे सत्ता परिवर्तन होता है, और फिर क्या करते हैं, अंग्रेज भारत में शासन करने लगते हैं। तो बेसिकली my dear student, सीधा सा हम लोग पॉइंट पे आते हैं, चूंकि समय का भी अभाव है। तो जो भारत में जो संवैधानिक विकास की जो शुरुआत है वो सही मायनों में शुरू होती है रेगुलेटिंग एक्ट 1773 से, ठीक है ना, जहां से संसदीय इतिहास शुरू होता है। तो हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं रेगुलेटिंग एक्ट 1773 से, जहां से एग्जाम में धुआंधार क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आइए my dear student, हम लोग सीधा सा अपने टॉपिक पर भारतीय संविधान की विकास यात्रा को शुरू करते हुए, और आपको हम लोग पहले ले चल रहे हैं रेगुलेटिंग एक्ट 1773 पर हम लोग बात करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं, ये देखिएगा my dear students, ये देखिएगा रेगुलेटिंग एक्ट 1773। तो हम लोग सीधा सा बिल्कुल exam to point of view से बात करेंगे। ये देखिए रेगुलेटिंग एक्ट 1773 है ना। जैसा कि आप लोगों को बताया जा चुका है कि जो है भारतीय संविधान की विकास यात्रा किसी भी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, धुआंधार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना। तो पहले हम लोग दो चार जो है एक्ट को समझेंगे, फिर उससे रिलेटेड क्वेश्चन को करेंगे। आइए देखते हैं रेगुलेटिंग एक्ट 1773। तो my dear student, सबसे पहली बात, ये किसी भी एग्जाम के लिए क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हम लोग है तो बहुत बड़ा एक्ट रेगुलेटिंग एक्ट 1773 बहुत बड़ा एक्ट है, लेकिन हम लोग सीधा सा टू द पॉइंट बात करेंगे, सीधा सीधा एग्जाम ओरिएंटेड बात करेंगे, जिससे आप लोगों को बहुत कम समय में, ठीक है ना, बहुत बेहतर सफलता प्राप्त हो सके। तो आइए देखते हैं। तो देखिएगा my dear student, regulating act 1773 के तहत कई महत्वपूर्ण प्रावधान किए गए। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत कई महत्वपूर्ण प्रावधान किए गए, जिनका विवरण इस प्रकार है। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रावधान किए गए। सबसे पहली अगर हम बात करें my dear student, तो हुआ क्या, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के द्वारा पहली बार, now the first time under this act, पहली बार क्या किया गया my dear student, governor general का पहली बार क्या किया गया, गवर्नर जनरल का एक नया पद बनाया गया है ना। तो my dear students, regulating act 1773 के द्वारा जो पहली बात की जा रही है, जो पहला प्रावधान किया जा रहा है, इस, इस कानून के द्वारा पहली बार गवर्नर जनरल का एक नया पद बनाया गया। क्या किया गया, एक नया पद बनाया गया, यानी कि create a, create a new post of a governor general under this act, ठीक है ना। इस कानून के द्वारा पहली बार गवर्नर जनरल का पद बनाया गया। अब गवर्नर जनरल की, गवर्नर जनरल की सहायता एवं सलाह के लिए, to aid and advice of the governor general, ठीक है ना, गवर्नर जनरल की सहायता एवं सलाह के लिए, गवर्नर जनरल की सहायता एवं सलाह के लिए क्या किया गया my dear student, 4 सदस्यीय परिषद का गठन किया गया। कितने सदस्यीय my dear students, 4 सदस्यीय परिषद का क्या किया गया, गठन किया गया। अब ये देखिएगा, जो एक ये गवर्नर जनरल का पहली बार पद बनाया जा रहा है, गवर्नर जनरल का क्या किया जा रहा है, पद बनाया जा रहा है। अब इसके साथ साथ ये देखिएगा, गवर्नर जनरल का पद बनाया गया और गवर्नर जनरल की सहायता एवं सलाह के लिए 4 सदस्यीय परिषद बनाई गई। तो ये गवर्नर जनरल हो गया, ये उसकी परिषद हो गई। तो ये कामकाज कैसे करेंगे, यानी कि निर्णय लेने का आधार क्या होगा, है ना। 4 लोग ये हो गए, एक लोग ये हो गए, टोटल कितने लोग हो गए, पांच, पांच लोग हो गए। निर्णय कैसे लिए जाएंगे, कामकाज कैसे किया जाएगा, तो निर्णय लेने का आधार बाबू बनाया गया बहुमत, बहुमत के आधार पर निर्णय लिए जाएंगे। ये व्यवस्था की गई थी रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में। अब जैसा कि my dear students आपको बताया गया कि पहली बार गवर्नर जनरल का पद बनाया गया, तो ये पद धारण करने वाला पहला व्यक्ति, चूंकि पहली बार है तो इसको धारण करने वाला जो व्यक्ति होगा वो भी पहला होगा। तो ये जो है गवर्नर जनरल का पद धारण करने वाला पहला व्यक्ति याद रखिएगा, उसका नाम है वॉरेन हेस्टिंग। क्या नाम है my dear students, Warren Hasting नाम है। क्या नाम है, वॉरेन हेस्टिंग। और वॉरेन हेस्टिंग का जो कार्यकाल है my dear students वो है 1772 से लेकर 1785। अभी हम लोग बात करेंगे अच्छे से वॉरेन हेस्टिंग पर भी, ठीक है ना। आज थोड़ा सा समय का भी अभाव है तो हम लोग टू the point बात करेंगे, फिर हम लोग जबरदस्त तरीके से आगे बात करेंगे। और हाँ my dear student, एक आपको सूचना भी देनी है, आपका अधिकारी बैच आ चुका है। अधिकारी बैच चूंकि जब जो है A K Education आपको सफलता दिलाने के लिए पूरी तरह से कमिटेड है, पूरी तरह से प्रतिबद्ध है, और आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप जो है A K education को इतना फैलाएं कि ये जो है बहुत ही कम समय में इंडिया का नंबर वन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनकर उभरे। क्योंकि जो A K Education की जो टीम है वो ऑल इंडिया लेवल की टॉप क्लास की टीम है, टॉप क्लास के मोस्ट एक्सपीरियंस टीचर आपको जो है आपको जबरदस्त तरीके से मैटर देंगे, आपको जबरदस्त तरीके से सिलेक्शन की दिशा में आगे बढ़ाएंगे। तो कल जो है, कल से हम लोग जो है दो से तीन बजे अधिकारी बैच में मिलेंगे, जो कि आरओ के लिए लाया गया है। तो दो से तीन हम लोग प्रॉपर रेगुलर भारतीय संविधान और राज्य व्यवस्था पर बात करेंगे। और my dear student, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं, ऐसी भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था तो दिल्ली से लेकर प्रयागराज तक, मैं पहले बता चुका हूं, दिल्ली से लेकर प्रयागराज तक, प्रयागराज से दिल्ली तक, ये आपको भारतीय और संविधान एवं राज्य व्यवस्था पर ऐसी गुणवत्ता नहीं मिलने वाली है। It's my open challenge. और एक बात और my dear student, बहुत सारे छात्रों की ये समस्या भी रहती है कि हमें संविधान याद नहीं होता, उसमें आर्टिकल याद नहीं होते, हमें फैक्ट याद नहीं होते। तो मैं जिनकी ये समस्या है मैं उनको चुनौती देता हूं, उनको मैं रटा दूंगा, उनको मैं समझा दूंगा। ऐसा मेरे पास क्या है तो वो आप जानेंगे, आज आज ही लेक्चर में जान जाएंगे कि ऐसा मेरे पास क्या है कि जिससे आपको चीजें केवल समझ में नहीं आएंगी बल्कि मैं रटा दूंगा। और वो कैसे रटाऊंगा, चूंकि एक ही बात को दो दो तीन तीन बार बताया जाएगा, कैसे बताया जाएगा, क्या वो ट्रिक है, वो हम जानेंगे। तो ये देखिएगा, तो गवर्नर जनरल का जब पहली बार पद बनाया गया तो इस पद को धारण करने वाला व्यक्ति था वॉरेन हेस्टिंग। अब ये देखो बाबू, चार सदस्यीय क्या है, परिषद है। क्या है, चार सदस्यीय परिषद है। तो ये देखो चार सदस्यीय जो परिषद है, तो भैया इनके सदस्य कौन कौन से हैं वो भी देख लीजिए बाबू, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये देखिए एग्जाम चार सदस्यीय जो परिषद बाबू, उनके नाम है, पहला नाम है फिलिप फ्रांसिस, पहला नाम है बाबू, क्या नाम है, फिलिप फ्रांसिस। अगला नाम है वारवेल, अगला नाम क्या है बाबू जल्दी से बोलो, वारवेल। अगला नाम क्या है, क्लेवरिंग। ये ध्यान दीजिएगा, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, क्लेवरिंग। और अगला नाम है बाबू मानसन। अगला नाम क्या है, मानसन। तो बाबू जो चार सदस्यीय परिषद थी उन सदस्यों के नाम जल्दी जल्दी बोलिए। पहला नाम फिलिप फ्रांसिस, दूसरा नाम वारवेल, तीसरा नाम क्लेवरिंग और अगला नाम क्या है, मानसन, है ना। और जबकि आपको बताया जा चुका है, और पहला गवर्नर जनरल कौन होता है, वॉरेन हेस्टिंग होता है। अब एक बात और जान लो, वॉरेन हेस्टिंग क्या है, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल है। बंगाल का क्या है बाबू, बंगाल का पहला डबल जी, डबल जी मतलब हो गया बाबू गवर्नर जनरल, डबल जी मतलब क्या हो गया, गवर्नर जनरल। तो बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन, वॉरेन हेस्टिंग। तो अगर हम बात करें तो बंगाल का, बंगाल का पहला गवर्नर कौन होता है, ये तो गवर्नर जनरल हो गया। अब बंगाल का पहला गवर्नर कौन होता है, तो जल्दी से आंसर दीजिए। तो बंगाल का पहला गवर्नर बाबू होता है रॉबर्ट क्लाइव। याद रखिएगा क्या होता है, कौन होता है, रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव के अगर हम कार्यकाल की बात करें तो दो फेज में आता है। पहला कार्यकाल है बाबू सत्रह सौ सत्तावन से लेकर सत्रह सौ साठ और दूसरा कार्यकाल है बाबू सत्रह सौ से लेकर सत्रह सौ सड़सठ, ये है रॉबर्ट क्लाइव। तो रॉबर्ट क्लाइव क्या होता है? बंगाल का पहला गवर्नर होता है। अब आपके मन में आ रहा होगा कि ये बंगाल का पहला गवर्नर है और ये बंगाल का पहला गवर्नर जनरल है, तो बंगाल का अंतिम गवर्नर कौन होता है? तो बाबू एक बात ध्यान रखो, बंगाल का अंतिम गवर्नर जो है वो वॉरेन हेस्टिंग ही होता है। क्योंकि आपको बताया गया वॉरेन हेस्टिंग का कार्यकाल सत्रह सौ बहत्तर से लेकर सत्रह सौ पचासी, तो सत्रह सौ बहत्तर से लेकर सत्रह सौ चौहत्तर तक वॉरेन हेस्टिंग बंगाल के अंतिम गवर्नर के रूप में पद धारण करता है। कहां से कहां तक बाबू जल्दी बताओ? सत्रह सौ बहत्तर से लेकर सत्रह सौ चौहत्तर तक वॉरेन हेस्टिंग बंगाल के अंतिम गवर्नर के रूप में पद धारण करता है और चौहत्तर से लेकर पचासी तक यह बंगाल का पहले गवर्नर जनरल के रूप में पद धारण करता है। अगर हम बाबू आगे बात करें, बात हो गई बंगाल के पहले गवर्नर जनरल की, बंगाल के पहले गवर्नर की, बंगाल के अंतिम गवर्नर की, तो लगे हाथों जल्दी से बता दो ये कि भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन होता है? भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन होता है? तो बाबू भारत का पहला गवर्नर जनरल जो है वो लॉर्ड विलियम बेंटिंक होता है। कौन होता है? लॉर्ड विलियम बेंटिंक, जिसका कार्यकाल अठारह सौ अट्ठाईस से लेकर अठारह सौ पैंतीस होता है। अब ये भारत का पहला गवर्नर जनरल होता है। चलो लगे हाथों जल्दी से बता दो भारत का पहला वायसराय कौन होता है? जल्दी बताओ बाबू, भारत का पहला वायसराय कौन होता है? ठीक है ना। तो भारत का पहला वायसराय बाबू लॉर्ड कैनिंग होता है। Lord Canning was the first viceroy of this country. Lord Canning Bharat का पहला वायसराय था और जिसका कार्यकाल बाबू, ये कार्यकाल मोस्ट इंपॉर्टेंट है याद रखना, क्योंकि इससे जो है घटनाओं को, जैसा मैंने कहा कि आप संविधान एवं राज व्यवस्था पर गाना गाएंगे, जिस तरह से आप गाना गुनगुनाते हैं उसी तरह से संविधान एवं राज व्यवस्था पर आप कोई भी फैक्ट हो, कोई भी आर्टिकल्स हो, इट्स माय ओपन चैलेंज, ये मेरी आपको चुनौती है कि आपको मैं रटा दूंगा, समझा दूंगा। तो कैसे संभव होगा? इन्हीं ये जो कार्यकाल है, ये छोटी घटना नहीं, इनसे आप घटनाओं को लिंक कर सकते हो बाबू, अभी आगे हम बताएंगे। तो ये भारत का पहला वायसराय कौन होता है? लॉर्ड कैनिंग। अब भारत का पहला वायसराय लॉर्ड कैनिंग, तो लगे हाथों जल्दी से बता दो स्वतंत्र भारत का, स्वतंत्र भारत का, आजाद भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन होता है? तो आजाद भारत का प्रथम गवर्नर जनरल जो है वो लॉर्ड माउंटबेटन होता है। आजाद भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन होता है? लॉर्ड माउंटबेटन होता है। और लॉर्ड माउंटबेटन का जो बाबू कार्यकाल है वह उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ अड़तालीस तक होता है। तो आजाद भारत का, स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन होता है। अब अगर हम बात करें आजाद भारत का, आजाद भारत का पहला, शब्दों पे ध्यान दीजिएगा बाबू, आजाद भारत का पहला भारतीय गवर्नर जनरल, डबल जी, सिंगल जी मतलब गवर्नर, डबल जी मतलब गवर्नर जनरल। तो आजाद भारत का पहला भारतीय, यहां देखो भारतीय नहीं जुड़ा हुआ है बाबू, ध्यान दीजिएगा, मैंने ऊपर बताया था स्वतंत्र भारत का, आजाद भारत का पहला, तो भारतीय नहीं उसमें जुड़ा हुआ है, पहला गवर्नर जनरल। आंसर है लॉर्ड माउंटबेटन, काफी बार पूछा गया है उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ अड़तालीस, और जबकि अब यहां पे भारतीय जुड़ रहा है तो आजाद भारत का पहला भारतीय गवर्नर जनरल जो है वो बाबू होते हैं चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, ठीक है ना, सी राजगोपालाचारी है ना। कौन होते हैं? सी, सी राजगोपालाचारी। नाम बताओ जाते बाबू, सी जो है राजगोपालाचारी, ठीक है ना, राजगोपालाचारी याद रखिएगा। अब अगर हम आगे बात करें, सीधा मुद्दे पे आए, तो आपको बताया गया था, ठीक है ना, आपको बताया गया था कि 1773 के द्वारा बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बनाया गया। अब देखिएगा क्या हो रहा है, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के द्वारा वर्ष 1774 में, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के द्वारा 1774 में क्या किया गया, कलकत्ता में क्या किया गया, कलकत्ता में किसकी स्थापना की गई, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। किसकी स्थापना की गई, सर्वोच्च न्यायालय, एससी मतलब सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई। और इस सुप्रीम कोर्ट में क्या किया गया, एक मुख्य न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीश, एक जो है मुख्य न्यायाधीश, एक जो है मुख्य न्यायाधीश और तीन जो है अन्य न्यायाधीशों, और तीन जो है अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान किया गया। एक मुख्य न्यायाधीश था, तो उस मुख्य न्यायाधीश का नाम क्या था बाबू, काफी बार पूछा गया है, सर एलिजा इम्पे होता है, सर एलिजा इम्पे होता है। और जबकि तीन अन्य न्यायाधीशों के नाम, जबकि तीन अन्य न्यायाधीशों के नाम चैम्बर्स, चैम्बर्स, लिमेस्टर, चैम्बर्स, लिमेस्टर और हाइड होते हैं। तीन अन्य न्यायाधीश कौन कौन, चैम्बर्स, लिमेस्टर और हाइड होते हैं। अब बाबू एक चीज और जान लीजिएगा जल्दी से, बात सुप्रीम कोर्ट की हो रही है तो लगे हाथों तुलना कर लो कि वर्तमान में भारतीय संविधान के, वर्तमान में भारतीय संविधान के किस प्रावधान के तहत, ये तो 1773 के तहत 1774 में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई और इस सर्वोच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीशों की व्यवस्था की गई। इसके पहले मुख्य न्यायाधीश सर एलिजा इम्पे थे, तीन अन्य न्यायाधीश कौन कौन से थे, चैम्बर, लिमेस्टर एवं हाइड थे। अब ये सर्वोच्च न्यायालय है तो वर्तमान में भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के तहत, किस प्रावधान के तहत सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई, तो ये देखो बाबू, भारतीय संविधान के भाग पांच, भारतीय संविधान के भाग पांच अनुच्छेद 124 एक के तहत, ठीक है ना, भारतीय संविधान के भाग पांच अनुच्छेद 124 के खंड एक के तहत, ठीक है ना, क्या किया गया, S C I, S C I का फुल फॉर्म बाबू, yes supreme court of India, S C I का full form supreme court of India की क्या की गई, स्थापना।
स्थापना एवं गठन किया गया है। Establishment, establishment and constitution of the Supreme Court of this country under the provision of part 5 article 124 clause 1। भारतीय संविधान के भाग 5 124 एक के तहत सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और गठन का प्रावधान किया गया है। अब बात सर्वोच्च न्यायालय के गठन की हो गई तो लगे हाथों बाबू हाई कोर्ट, याद रखो सुप्रीम कोर्ट देश का सबसे बड़ा न्यायालय होता है, तो high court H C, H C प्रदेश का हाई कोर्ट प्रदेश का सबसे बड़ा न्यायालय होता है। और हाई कोर्ट के गठन का प्रावधान भारतीय संविधान के भाग 6 अनुच्छेद 216 के तहत किया गया है। किस अनुच्छेद के तहत हाई कोर्ट के गठन का प्रावधान किया गया है? तो बाबू भाग 6, भाग 6 अनुच्छेद 216 के तहत उच्च न्यायालय के गठन का प्रावधान किया गया है। Constitution, constitution of the high court under the provision of part 6 article 216। तो ध्यान रखिएगा, काफी बार ये एग्जाम में पूछा गया है, कंफ्यूज नहीं होना है। क्या नहीं कंफ्यूज होना है? सुप्रीम कोर्ट की चाहे स्थापना पूछे, सुप्रीम कोर्ट के चाहे भारत के सर्वोच्च न्यायालय की चाहे स्थापना पूछे चाहे गठन, आंसर है अनुच्छेद 124, अनुच्छेद 124 का खंड 1। आप सीधा आर्टिकल पर याद रखो, आर्टिकल अनुच्छेद 124, 124 का कौन सा खंड? 124 एक। अब सुप्रीम कोर्ट की स्थापना गठन हो गया, हाई कोर्ट के गठन का प्रावधान भाग 6 216, ये बात याद रखिएगा। अगर हम आगे चलें तो आगे देखिएगा क्या हुआ बाबू, इस कानून के द्वारा, इस कानून एक, एक पॉइंट और जान लो फिर हम लोग आगे चलते हैं। इस कानून के क्या द्वारा क्या किया गया, ईस्ट इंडिया कंपनी के, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, ईस्ट इंडिया कंपनी के बाबू कर्मचारियों को, ईस्ट इंडिया कंपनी के कर्मचारियों को भारतीय लोगों से, भारतीय लोगों से उपहार लेने पर भी, क्या लेने पर, भारतीय लोगों से उपहार लेने पर भी क्या लगा दी गई, रोक लगा दी गई, बैन कर दिया गया। 1773 के द्वारा यह व्यवस्था की गई। क्या किया गया कि ईस्ट इंडिया कंपनी के जो कर्मचारी हैं वो भारतीय लोगों से उपहार नहीं लेंगे, पूरी तरह से प्रतिबंधित कर दिया गया। ये तो बाबू मोटी मोटी बात, सीधा एग्जाम ओरिएंटेड बहुत बड़ा है, ठीक है ना। सिविल में हम लोग आर ओ आर ओ पर बहुत जबरदस्त डीप में बात करेंगे, ठीक है ना। अब देखिएगा एक एक्ट और जान लीजिएगा, फिर हम लोग सीधा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, है ना, क्वेश्चन पर सीधा आ जाते हैं। एक चीज और जान लीजिएगा बाबू, हुआ क्या, ये देख लीजिएगा। अब सीधा हम लोग क्वेश्चन पर ही आ जाते हैं, फिर हम लोग आगे बात करते हैं। तो यहां देखिएगा, अगर हम बात करें क्वेश्चंस की बाबू, ठीक है ना, अगर हम लोग बात करें क्वेश्चंस की, तो चलिए हम लोग क्वेश्चन थोड़ा सा एक आध दो शुरू कर देते हैं, ठीक है ना। ये देखिएगा, एक चीज और जान लीजिएगा क्वेश्चन पर बात करने से पहले, ये देखो बाबू, हमने बताया था कि बंगाल का जो पहला गवर्नर जनरल होता है वो कौन होता है, वॉरेन हेस्टिंग। कौन होता है? वॉरेन हेस्टिंग होता है। लेकिन एक बात जान लो बाबू, वॉरेन हेस्टिंग, वॉरेन हेस्टिंग एक ऐसा गवर्नर जनरल होता है, वॉरेन हेस्टिंग एक ऐसा गवर्नर जनरल होता है जिस पर, जिस पर भ्रष्टाचार का, जिस पर भ्रष्टाचार का आरोप लगने के कारण, भ्रष्टाचार का आरोप लगने के कारण ब्रिटेन की संसद में, ब्रिटिश पार्लियामेंट में, याद रखिएगा बाबू ये क्या लिखा हुआ है, ब्रिटिश संसद। और ब्रिटिश की संसद याद रखो तीन लोगों से मिलकर बनती है, कंफ्यूज नहीं होना है। ब्रिटेन में जैसे हमारे यहाँ, हमारे यहाँ देश का प्रथम नागरिक कौन होता है, हमारे यहाँ याद रखो केंद्र की कार्यपालिका के संवैधानिक प्रमुख कौन होता है, राष्ट्रपति। उसी तरह से ब्रिटेन का जो सर्वोच्च नागरिक होता है वो ब्रिटेन का सम्राट होता है। सम्राट को इंग्लिश में बाबू कहते हैं crown, C R O W N, crown मतलब सम्राट। अब देखो ब्रिटिश संसद वर्ड यूज हुआ, कितने लोगों से मिलकर बनी है, तीन लोगों से मिलकर बनी है। कौन कौन, पहला सम्राट, और अगला आ गया ब्रिटिश पार्लियामेंट का निचला सदन H O C. H O C मतलब हाउस ऑफ कॉमन्स, ये ब्रिटिश पार्लियामेंट के निचले सदन का नाम है हाउस ऑफ कॉमन्स, और जबकि उच्च सदन का नाम है हाउस ऑफ लॉर्ड्स। कंफ्यूज नहीं होना है। ये ब्रिटिश पार्लियामेंट वर्ड यूज हुआ तो ब्रिटेन की संसद तीन लोगों से मिलकर बनी है, किनसे किनसे, ब्रिटेन के सम्राट से, हाउस ऑफ कॉमन्स से और हाउस ऑफ लॉर्ड से। अगर हम इसे भारतीय संसद, ये देखो बाबू हमने लिख दिया आईपी, आईपी मतलब हो गया इंडियन पार्लियामेंट। जैसे ये ब्रिटिश पार्लियामेंट, ब्रिटिश संसद लिखा है ना, मैं इसको शॉर्टकट में लिख सकता हूं बीपी, बीपी मतलब ब्रिटिश पार्लियामेंट, बीपी मतलब ब्रिटिश पार्लियामेंट। तो वैसे ही मैं लिख सकता हूं इंडियन पार्लियामेंट, और इंडियन पार्लियामेंट भी तीन लोगों से ही मिलकर बनी है। यहां पर ये देखो, यहां पर क्या है, सम्राट, हमारे यहां आ गया राष्ट्रपति, हमारे यहां कौन आ गया, राष्ट्रपति। यहां निम्न सदन का नाम क्या है, हाउस ऑफ कॉमन। हमारे यहां निम्न सदन का नाम क्या है, जल्दी बोलो, लोकसभा। ये देखो उच्च सदन हाउस ऑफ लॉर्ड्स, हमारे यहां उच्च सदन का नाम क्या है बाबू, जल्दी बोलो, राज्यसभा। हमारे यहां उच्च सदन का नाम क्या है, राज्यसभा। इन तीनों को मिला देंगे क्या बन जाएगी, इंडियन पार्लियामेंट। और इंडियन पार्लियामेंट के गठन का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्यासी के तहत किया गया है। संसद का गठन, केंद्रीय विधानमंडल का गठन, और जबकि राज्य विधानमंडल के गठन का प्रावधान अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में किया गया। तो मैं जो बताना चाह रहा था वो ये बताना चाह रहा था कि जो वारेन हेस्टिंग है, वारेन हेस्टिंग एक ऐसा गवर्नर जनरल होता है, वारेन हेस्टिंग एक ऐसा गवर्नर जनरल होता है जिस पर भ्रष्टाचार का आरोप लगने के कारण ब्रिटेन की संसद में, ब्रिटेन की संसद में क्या चलाई जाती है, महाअभियोग की प्रक्रिया चलाई जाती है। कौन सी प्रक्रिया, महाअभियोग, procedure of impeachment, procedure of impeachment, महाअभियोग की प्रक्रिया चलाई जाती है। क्या आरोप लगने के कारण, भ्रष्टाचार का आरोप लगने के कारण। लेकिन होता क्या है कि जो आरोप लगाया गया ब्रिटेन की संसद में, ब्रिटिश संसद में, वो आरोप जो है साबित नहीं हो पाया, वो आरोप साबित नहीं हो पाया। तो जो भ्रष्टाचार का आरोप लगाया गया, ब्रिटेन की संसद ने उसकी जांच की तो भैया साबित नहीं हुआ, तो साबित नहीं हुआ तो भाई साहब को बाइज्जत क्या कर दिया गया, बरी कर दिया गया।
बरी कर दिया गया। तो अब जल्दी से सीधा क्वेश्चन पर आते हैं ताकि हम लोग थोड़ा सा क्वेश्चन कर लिया जाए। तो आगे देखते हैं, क्वेश्चंस पर आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। पहला क्वेश्चन ये है, देखिएगा जल्दी से, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग की प्रक्रिया चलाई गई? अभी आपको बताया गया है किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग की प्रक्रिया चलाई गई, जल्दी बताइए। आंसर पहला रॉबर्ट क्लाइव, दूसरा वॉरेन हेस्टिंग, तीसरा लॉर्ड कॉर्नवालिस, चौथा लॉर्ड विलियम बेंटिंक। तो अभी आपको बताया गया बाबू, इसका राइट आंसर जल्दी बताइए, क्या राइट आंसर है? तो इसका राइट आंसर है जो है किस पर महाभियोग पद से हटाने के लिए महाभियोग की प्रक्रिया चलाई गई, वॉरेन हेस्टिंग। अभी आपको बताया गया कि वॉरेन हेस्टिंग एक ऐसा गवर्नर जनरल होता है जिस पर भ्रष्टाचार का आरोप लगने के कारण ब्रिटेन की संसद में महाभियोग की प्रक्रिया चलाई गई। ये बात याद रखिएगा। तो पहले का आंसर हो गया, पहले का आंसर बी वॉरेन हेस्टिंग। अगर हम बाबू आगे बढ़े, आप आगे देखिएगा, निम्न में से एक बात और जान लीजिएगा, यहां देखिएगा महाभियोग की प्रक्रिया वर्ड यूज हो रहा है। तो अब एक बात जल्दी से बता दूं हमको, महाभियोग की प्रक्रिया। अब ये बताओ महाभियोग की प्रक्रिया भारत में, महाभियोग की प्रक्रिया भारत में किसको हटाने के लिए लाई जाती है? तो एक बात समझिएगा, ये देखिएगा भारतीय संविधान के, भारतीय संविधान के भाग पांच, भारतीय संविधान के भाग पांच अनुच्छेद इकसठ के तहत, भारतीय संविधान के भाग पांच अनुच्छेद इकसठ के तहत देश के राष्ट्रपति को, भारतीय संविधान के भाग पांच अनुच्छेद इकसठ के तहत देश के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के लिए, याद रखिएगा भारतीय संविधान के भाग पांच अनुच्छेद इकसठ के तहत देश के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के लिए कौन सी प्रक्रिया, यही महाभियोग की प्रक्रिया का प्रावधान किया गया है। एक बात my dear student और अच्छे से समझ लीजिएगा, महाभियोग की प्रक्रिया सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ भारत के राष्ट्रपति पर ही लगाई जाती है, अन्य किसी पर भी नहीं लगाई जाती। यह बात ध्यान दीजिए। अधिकतर कंफ्यूजन क्या होती है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अन्य न्यायाधीशों पर भी बहुत सारे लोग लगा देते हैं, जबकि ऐसा नहीं। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाने की बात करेंगे तो उसका उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौबीस चार और एक सौ चौबीस पांच में किया गया है। एक सौ चौबीस चार सीधा कहता है, एक सौ चौबीस खंड चार सीधा कहता है कि सर्वोच्च न्यायालय के, सर्वोच्च न्यायालय के किसी भी न्यायाधीश को केवल और केवल, सर्वोच्च न्यायालय के किसी भी न्यायाधीश को केवल और केवल साबित कदाचार, प्रूव्ड मिसबिहेवियर, साबित कदाचार और असमर्थता और असमर्थता के आधार पर ही पद से हटाया जा सकता है। तो ये देखो, वारेन हेस्टिंग एक ऐसा गवर्नर जनरल था जिस पर महाभियोग की प्रक्रिया चलाई गई। तो महाभियोग को हमने क्या कर दिया, इंप्लीमेंट कर दिया। हमने कहा कि जल्दी से बता दो कि वर्तमान में, वर्तमान में किस पर महाभियोग की प्रक्रिया चलाई जाती है? आंसर है राष्ट्रपति पर। अब महाभियोग की प्रक्रिया का प्रावधान कहां किया गया है? भाग पांच अनुच्छेद इकसठ के तहत राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के लिए महाभियोग की प्रक्रिया का प्रावधान किया गया है। लगे हाथों बाबू एक बात जान लीजिए, आखिर राष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए महाभियोग की प्रक्रिया क्यों चलाई जाएगी? ऐसा क्या करेंगे भाई, ऐसा आप क्या करोगे कि पापा जी थप्पड़ मारेंगे आपके, कुछ ना कुछ करोगे ना उल्टा सीधा। तो वही संविधान में जब आप आओगे बाबू अनुच्छेद छप्पन, अनुच्छेद छप्पन बाबू बहुत बड़ा, इसमें चार बातें की गई हैं। मोटी सी बात समझिएगा। अनुच्छेद छप्पन में भारत के राष्ट्रपति की, अनुच्छेद छप्पन में भारत के राष्ट्रपति की पद की, भारत के राष्ट्रपति की पद की अवधि का उल्लेख किया। जल्दी बताओ किसका उल्लेख किया गया है? भारत के राष्ट्रपति की पद की अवधि का। Term, term of office, term of office of the president of this country under the provision of part five article 56। भारतीय संविधान के भाग पांच अनुच्छेद छप्पन के तहत देश के राष्ट्रपति की पद की अवधि का उल्लेख किया गया है। इसमें दो तीन बातें की गई, जल्दी से देख लीजिएगा फिर आगे बढ़ते हैं। यहीं पर देखो, अभी ये महाभियोग जो लिखा है यहीं पर आएगा। पहली बात याद रखिएगा, सीधा कहा गया कि राष्ट्रपति, राष्ट्रपति कितने साल तक पद धारण करेगा, इसकी जानकारी हमें अनुच्छेद छप्पन से मिलती है। और अनुच्छेद छप्पन सीधा कहता है कि भारत का राष्ट्रपति, भारत का राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण की तारीख से कितने साल तक, पांच साल तक पद धारण करेगा। और छप्पन में दूसरी बात जो की गई है, राष्ट्रपति के त्यागपत्र की की गई है। और राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र जल्दी बताओ किसको देता है, उपराष्ट्रपति को देता है। और यही छप्पन में जो तीसरी बात है यही आएगी। छप्पन तीन कह रहा है, छप्पन में जो तीसरी बात की जा रही वो कह रहा है कि देश के राष्ट्रपति को, देश के राष्ट्रपति को संविधान का उल्लंघन, उल्लंघन इंग्लिश में उल्लंघन या इसी को आप कर सकते हो या अतिक्रमण, अतिक्रमण इंग्लिश में कहते हैं बाबू वायलेशन। वायलेशन मतलब होता है उल्लंघन या अतिक्रमण। तो violation of the Indian constitution, याद रखिएगा राष्ट्रपति को उसके पद से, राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने का सिर्फ एकमात्र आधार है, और वो आधार है बाबू संविधान का उल्लंघन। क्या आधार है? संविधान का उल्लंघन। इंग्लिश में बोलेंगे वायलेशन ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। और इस बात की पुष्टि कहां की गई? छप्पन में। तो ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रपति को किस आधार पर हटाया जाएगा इस बात का उल्लेख छप्पन में किया गया है, और हटाने की प्रक्रिया क्या होगी इस बात का उल्लेख अनुच्छेद इकसठ में किया गया है। अनुच्छेद इकसठ महाभियोग की प्रक्रिया बताता है, और छप्पन में किस आधार पर हटाया जाएगा उस आधार का उल्लेख करता है, और वो आधार है संविधान का उल्लंघन। बाबू एक बात, ये बात याद रखिएगा। तो पहले का निम्नलिखित में से किस गवर्नर पर महाभियोग की प्रक्रिया चलाई गई? आंसर है वॉरेन हेस्टिंग। चलिए आगे चलते हैं, दूसरा क्वेश्चन बाबू देखते हैं। निम्न में से किसे भारतीय न्यायिक व्यवस्था का जनक कहा जाता है? अभी आपको बाबू बताया गया था क्या कि रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के द्वारा, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के द्वारा 1774 में आपको बताया गया था बाबू, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के द्वारा 1774 में, जल्दी बताओ कहां पर? कलकत्ता में। कलकत्ता में क्या किया गया था? एससी, एससी शॉर्ट फॉर्म याद रखो, सुप्रीम कोर्ट। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के द्वारा 1774 में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। तो यानी कि जो न्यायिक व्यवस्था का जो विकास है, न्यायिक व्यवस्था की नींव से लेकर विकास तक जो हो रहा है वो देखो 1773, और इस समय याद रखो बंगाल का गवर्नर होता कौन है? वारेन हेस्टिंग। तो इसका राइट आंसर है वारेन हेस्टिंग। तो याद रखो वारेन हेस्टिंग के कार्यकाल में ही याद रखिएगा सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। और जैसा कि आपको बताया गया था इसके मुख्य न्यायाधीश कौन होते हैं? इसके मुख्य न्यायाधीश जल्दी बोलो, इसके मुख्य न्यायाधीश कौन होते हैं? एलिजा इम्पे। और जबकि तीन अन्य न्यायाधीश कौन कौन होते हैं? चैम्बर्स, चैम्बर्स, लिमेस्टर, चैम्बर, लिमेस्टर और हाइड होते हैं। बताया गया था my dear student. तो आप देख रहे हैं चाहे सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात हो, चाहे न्यायिक व्यवस्था के विकास की बात हो, ये सारा कुछ किसके समय में हो रहा है, किसके द्वारा हो रहा है? वारेन हेस्टिंग के द्वारा। तो इसीलिए वारेन हेस्टिंग को भारत में न्यायिक व्यवस्था का जनक कहते हैं। अब बात जनक की आ गई है, यानी कि फादर ऑफ जुडिशियल सिस्टम आप कह सकते हो Warren Hasting. Warren Hasting is called the Warren Hasting is called the father of the judicial system in India. Warren Hasting को भारत में न्यायिक व्यवस्था का जनक कहा जाता है। बात बाबू जनक की आ गई है तो ये देखो अगर हम जनक की बात करें तो ये देखो जनक की बात आ गई है तो और किसको क्या किस व्यवस्था का जनक कहा जाता है, क्योंकि ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। तो ये देखिए बाबू अगर हम आगे बात करें तो ये देखो सिविल सेवा, सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है? सिविल सर्विसेज, सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है? तो सिविल सेवा का जनक बाबू जल्दी से बोलिए आंसर, सिविल सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है। अब अगर हम कहें पंचायती राज व्यवस्था का जनक, पंचायती राज व्यवस्था का जनक, पंचायती राज व्यवस्था का जनक याद रखिएगा लॉर्ड, ये देखो लॉर्ड कॉर्नवालिस लिखा है और लॉर्ड कॉर्नवालिस का कार्यकाल 1786 से लेकर सत्रह सौ तिरानवे होता है। पंचायती राज व्यवस्था का जनक याद रखो लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। लॉर्ड रिपन को भारत में पंचायती राज व्यवस्था या इसी को आप कह सकते हो स्थानीय स्वशासन, स्थानीय स्वशासन, स्थानीय स्वशासन व्यवस्था का भी जनक या पंचायती राज बोलो या स्थानीय स्वशासन बोलो, उसका जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड रिपन को। और लॉर्ड रिपन भारत के वायसराय होते हैं और कब से कब तक रहते हैं? 1880 से अठारह सौ चौरासी। एक बात और जान लीजिएगा, लॉर्ड रिपन का नाम आया है तो एक बात और जान लीजिएगा, लॉर्ड रिपन को भारत का, लॉर्ड रिपन को भारत का सबसे लोकप्रिय वायसराय कहा जाता है, most popular viceroy of this country. तो याद रखो Lord Ripon is the call, is called the या is called the most popular viceroy of this country. तो लॉर्ड रिपन को भारत में सबसे लोकप्रिय वायसराय कहा, कहा जाता है, जबकि भारत का सबसे अलोकप्रिय वायसराय, जबकि भारत का सबसे अलोकप्रिय वायसराय याद रखो एक नाम सुना होगा आप लोगों ने, लॉर्ड कर्जन। और लॉर्ड कर्जन का जो कार्यकाल है वो 1899 से लेकर बाबू 1905 होता है। ये घटनाएं, ये कार्यकाल मोस्ट इंपॉर्टेंट, अभी मैं इसका यूज बताऊंगा आगे। तो याद रखो सिविल सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस को कार्यकाल 1786 से सत्रह सौ तिरानवे।
पंचायती राज व्यवस्था या स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन 1880 से अठारह लॉर्ड रिपन को ही भारत में सबसे लोकप्रिय वायसराय कहा जाता है, जबकि भारत का सबसे अलोकप्रिय वायसराय जो है वो लॉर्ड कर्जन को कहा जाता है। लॉर्ड कर्जन का कार्यकाल अठारह से 1905 होता है। तीसरा देखिए, अब अगर हम बात करें भारत में रेलवे का जनक किसे कहा जाता है, काफी बार पूछा गया, लॉर्ड डलहौजी को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? लॉर्ड डलहौजी को। कार्यकाल कितना है बाबू? 1848 से लेकर 1856। अब ये देखिएगा चौथा, भारत में कैबिनेट व्यवस्था, भारत में कैबिनेट व्यवस्था, कैबिनेट व्यवस्था का जनक, कैबिनेट बोलो या विभागीय प्रणाली बोलो, डिपार्टमेंटल सिस्टम, विभागीय प्रणाली या कैबिनेट सिस्टम का जनक जो है वो याद रखिएगा लॉर्ड कैनिंग को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? लॉर्ड कैनिंग को, लॉर्ड कैनिंग को कहा जाता है। और लॉर्ड कैनिंग का कार्यकाल 1856 से लेकर अठारह तक होता है। ये देखिए मैं कार्यकाल की बात कर रहा था, ये देखो ये लॉर्ड कैनिंग है, कार्यकाल कितना है? अठारह सौ छप्पन। मैं कह रहा था कार्यकाल कितना इंपॉर्टेंट। ये देखो बाबू अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ छप्पन में क्या हो रहा है? विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन पारित हो रहा है। अठारह सौ सत्तावन में क्या हो रहा है? अठारह सौ सत्तावन में भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। अठारह सौ सत्तावन में और क्या होता है? अठारह सौ सत्तावन में कलकत्ता, बंबई, मद्रास में विश्वविद्यालय की स्थापना होती है। तो ये होता है कार्यकाल। आप घटनाओं को एक से एक तरीके से लिंक कर सकते हैं, ठीक है ना। बात जनक की हो रही थी, सिविल सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस, पंचायती राज व्यवस्था का जनक लॉर्ड रिपन, स्थानीय स्वशासन या पंचायती राज व्यवस्था का लॉर्ड रिपन, ठीक है ना। भारत में रेलवे का जनक लॉर्ड डलहौजी, कैबिनेट व्यवस्था या विभागीय प्रणाली का जनक लॉर्ड कैनिंग। अगर हम और आगे चले तो भारतीय राष्ट्रवाद का जनक, ये देखो, अगर हम बाबू आगे बात करें भारतीय राष्ट्रवाद का जनक, ठीक है ना, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक, जल्दी बोलो आंसर, ये तो काफी बार पूछा गया है, राजा राम मोहन राय। तो भारतीय राष्ट्रवाद का जनक किसे कहा जाता है? राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। भारत में धर्म या संप्रदाय के आधार पर, भारत में धर्म या संप्रदाय के आधार पर पृथक निर्वाचन प्रणाली का जनक, भारत में धर्म या संप्रदाय के आधार पर सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम, तो सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम, तो याद रखिएगा भारत में धर्म के आधार पर या संप्रदाय के आधार पर पृथक निर्वाचन प्रणाली का जनक किसे कहा जाता है? तो लॉर्ड मिंटो सेकेंड को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? लॉर्ड मिंटो सेकेंड को कहा जाता है। भारत में लोक निर्माण विभाग, भारत में लोक निर्माण विभाग का जनक किसे कहा जाता है? तो वो भी लॉर्ड डलहौजी को ही कहा जाता है। किसे कहा जाता है? लॉर्ड डलहौजी को। अब लॉर्ड डलहौजी को ही भारत में डाक सेवा का भी जनक कहा जाता है। तो डाक सेवा का जनक भी किसे कहा जाता है? लॉर्ड डलहौजी को। तो ये देखो, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक राजा राम मोहन राय, धर्म के आधार पर या संप्रदाय के आधार पर पृथक निर्वाचन प्रणाली का जनक लॉर्ड मिंटो सेकेंड। और लॉर्ड मिंटो सेकेंड का कार्यकाल कितना होता है? 1905 से लेकर 1910 तक होता है। लॉर्ड डलहौजी का बताया जा चुका है 1848 से 1856 होता है। तो ये है। तो चलिए हम, हम लोग अपने क्वेश्चन पे आते हैं। तो क्वेश्चन का निम्न में से किसे भारतीय न्यायिक व्यवस्था का जनक कहा जाता है? आंसर है वॉरेन हेस्टिंग को कहा जाता है। आगे देखिएगा बाबू, अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए कौन सही सुमेलित नहीं है। तो याद रखो लॉर्ड कैनिंग कैबिनेट व्यवस्था, अभी आपको बताया गया है कि कैबिनेट व्यवस्था का जनक किसे कहा जाता है। अभी आपको बताया गया है कि कैबिनेट व्यवस्था का जनक लॉर्ड कैनिंग, तो ये सही है। क्वेश्चन कह रहा है कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो भैया अभी आपको बताया गया कैबिनेट व्यवस्था, और कैबिनेट व्यवस्था को ही क्या कहते हैं? विभागीय प्रणाली भी कहते हैं। कैबिनेट व्यवस्था को क्या कहते हैं? विभागीय प्रणाली, डिपार्टमेंटल सिस्टम भी कहते हैं। पंचायती राज व्यवस्था यानी कि स्थानीय स्वशासन, स्थानीय स्वशासन यानी कि पंचायती राज व्यवस्था का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड रिपन, तो ये भी सही है। ये देखो डाक सेवा, अभी आपको बताया गया लॉर्ड डलहौजी के बारे में। लॉर्ड डलहौजी को भारत में रेलवे का जनक, लॉर्ड डलहौजी को भारत में लोक निर्माण विभाग का जनक, लॉर्ड डलहौजी को भारत में लोक निर्माण विभाग का जनक, और लॉर्ड डलहौजी को ही भारत में डाक सेवा का ही जनक कहा जाता है। लॉर्ड मिंटो द्वैत प्रणाली नहीं बाबू, अभी आपको बताया गया है लॉर्ड मिंटो सेकेंड को जो है भारत में धर्म के आधार पर पृथक निर्वाचन प्रणाली का जनक कहा जाता है। लॉर्ड मिंटो सेकेंड को कौन सी व्यवस्था का? धर्म के आधार पर, संप्रदाय के आधार पर पृथक निर्वाचन प्रणाली का जनक कहा जाता है। तो जल्दी से देखिएगा कौन सा सुमेलित नहीं है। पहला सुमेलित है लॉर्ड कैनिंग कैबिनेट व्यवस्था, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। लॉर्ड रिपन पंचायती राज व्यवस्था बिल्कुल सही है। लॉर्ड डलहौजी डाक सेवा का जो है बिल्कुल सही है जनक। लॉर्ड मिंटो द्वैत प्रणाली, द्वैत प्रणाली नहीं, लॉर्ड मिंटो को भारत में पृथक निर्वाचन प्रणाली का जनक या पिता कहा जाता है, अभी आपको बताया गया था। आगे अगर हम बात करें भारतीय संविधान के किस प्रावधान के तहत दासों के दासों को व्यापार को प्रतिबंधित किया गया है। अगर हम बात करें भारतीय संविधान की, ये बाबू इसलिए क्वेश्चन आया है क्योंकि अभी जब आप आगे आपको बताया जाएगा <laughs> लॉर्ड कॉर्नवालिस, और लॉर्ड कॉर्नवालिस से संबंधित जब 1786 का कानून आएगा तो होता क्या है, ये जो लॉर्ड कॉर्नवालिस साहब हैं, ये देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस, लॉर्ड कॉर्नवालिस आगे आपको बताया जाएगा। लॉर्ड कॉर्नवालिस को जो कार्यकाल होता है वो 1786 से लेकर सत्रह सौ तिरानवे होता है। लॉर्ड कॉर्नवालिस का कार्यकाल कितना है? 1786 से लेकर सत्रह सौ तिरानवे। और लॉर्ड कॉर्नवालिस क्या करते हैं सत्रह सौ नवासी में, लॉर्ड कॉर्नवालिस क्या करते हैं सत्रह सौ नवासी में, सत्रह सौ नवासी में दासों के व्यापार पर, सत्रह सौ नवासी।
में दासों के व्यापार पर क्या कर देते हैं, रोक लगा देते हैं। तो दासों के व्यापार पर रोक लगा दी सत्रह सौ नवासी ने, किसमें, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। अगर हम आगे चलें तो आगे बाबू एक कानून आता है 1833 का कानून। 1833 कानून के द्वारा, 1833 कानून के द्वारा यह व्यवस्था की गई। 1833 कानून के द्वारा यह व्यवस्था की गई। क्या व्यवस्था की गई कि गवर्नर जनरल साहब, कौन साहब, गवर्नर जनरल साहब क्या करेंगे, जो भारत है और भारत में जो दास है तो दासों की, दासों की स्थिति को improve the status of slave, that means दासों की स्थिति को क्या करेंगे, इंप्रूव करेंगे, यानी कि सुधारेंगे। क्या करेंगे, सुधारेंगे। और, और भारत से दास प्रथा को भी क्या करेंगे, समाप्त करने का प्रयास करेंगे। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या किया था, जो कि गवर्नर जनरल होते हैं बंगाल के, इनका कार्यकाल गवर्नर जनरल के रूप में 1786 से 1793। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या किया था, 1789 में दासों के व्यापार पर रोक लगा दी थी। बात दासों की हो रही है तो यहां आइए 1833 का कानून द्वारा, 1833 कानून के द्वारा गवर्नर जनरल को, गवर्नर जनरल को यह व्यवस्था दी गई, कहा गया कि गवर्नर जनरल भारत में दासों की स्थिति को सुधारेंगे और भारत से दास प्रथा को समाप्त करने का प्रयास करेंगे, ये बात है। लेकिन समाप्त किस गवर्नर जनरल ने किया है, तो समाप्त करते हैं लॉर्ड एलनबरो साहब। ये नाम बाबू याद कर लीजिएगा, लॉर्ड एलनबरो। लॉर्ड एलनबरो का जो कार्यकाल होता है 1842 से लेकर 1844 होता है। लॉर्ड एलनबरो का कार्यकाल कितना है बाबू, जल्दी बताओ, 1842 से 1844 तक होता है। और ये भारत के गवर्नर जनरल होते हैं लॉर्ड एलनबरो। और इनकी 1843 के, 1843 के नियम या कानून, ध्यान दीजिएगा, 1843 के नियम या कानून 5 द्वारा, रोमन अंक में लिखेंगे बाबू ऐसे, और एग्जाम में रोमन अंक में ही देता है नियम, और नंबर्स में लिखेंगे तो ऐसे 5। तो याद रखिएगा, दास प्रथा को, स्लेवरी सिस्टम को किसने समाप्त किया, भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड एलनबरो ने समाप्त किया। किसने समाप्त किया, एलनबरो ने। एलनबरो का कार्यकाल 1842 से 1844। अब किस कानून द्वारा, तो 1843 के नियम 5 या कानून 5 के द्वारा समाप्त किया गया। और जबकि जबकि याद रखो, जब दास प्रथा की समाप्ति की बात हो रही है तो लगे हाथों सती प्रथा की भी समाप्ति की बात कर लें। और जबकि सती प्रथा को समाप्त किया गया 1829 के नियम या कानून 17 के द्वारा। नंबर्स में 17 ऐसे लिखेंगे, रोमन अंक में बाबू ऐसे लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे 17, ऐसे सैकड़ों बार पूछा गया है। तो ध्यान दीजिएगा, दास प्रथा को किस कानून के द्वारा, 1843 के नियम या कानून 5 के द्वारा। सती प्रथा को किस कानून के द्वारा, अठारह अठारह सौ उनतीस के कानून सत्रह के द्वारा भारत से सती प्रथा पर को समाप्त कर दिया गया, प्रतिबंध लगा दिया गया। और सती प्रथा की बात हो गई, दास प्रथा की बात हो गई, तो लगे हाथों बाबू एक चीज और है क्या, भारत में विधवाओं को, भारत में विधवाओं को किस कानून के द्वारा, किस कानून के द्वारा पुनर्विवाह करने की अनुमति दी गई? तो ये देखो, भारतीय पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन, भारतीय पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन की धारा या कानून पंद्रह, पंद्रह ऐसे लिखेंगे और रोमन अंक में लिखोगे बाबू ऐसे पंद्रह। ये ध्यान दीजिएगा, सैकड़ों बार क्वेश्चन पूछा गया है। ये देखो, भारत में विधवाओं को, भारत में विधवाओं को पुनर्विवाह करने की, फिर से यानी कि दोबारा विवाह करने की कानूनी मान्यता दी गई विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन की धारा पंद्रह के द्वारा। जबकि सती प्रथा को समाप्त, सती प्रथा को समाप्त किया गया अठारह सौ उनतीस के कानून सत्रह के द्वारा, और जबकि दास प्रथा को समाप्त किया गया अठारह सौ तैंतालीस के नियम पांच के द्वारा। तो इसीलिए अब ये देखिएगा, भारतीय संविधान के किस प्रावधान के तहत दासों के व्यापार को प्रतिबंधित किया गया, यानी कि ट्रैप, ट्रैप जो है, जो ट्रेड ऑफ स्लेव्स है, दासों का जो व्यापार है उसको प्रतिबंधित किया गया, यानी कि रोक लगाई गई। और याद रखिएगा भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेईस। तो जब आप बाबू आएंगे तो आपको बताया जाएगा, ये देखिएगा भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेईस जो है बाबू, ये देखिएगा भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेईस के द्वारा क्या किया गया है, दासों के व्यापार पर। आज थोड़ा समय का अभाव, हम लोग कल अच्छे से बात करेंगे, ठीक है ना, ठीक है ना। दासों के व्यापार पर अनुच्छेद तेईस के तहत क्या किया गया बाबू, दासों के व्यापार पर रोक लगाई गई। क्यों? अनुच्छेद तेईस क्या प्रावधान करता है? अनुच्छेद तेईस मानव के दुर्व्यापार और बलात्श्रम को प्रतिबंधित करता है। अनुच्छेद तेईस जो है वह मानव के दुर्व्यापार और बलात्श्रम को क्या करता है, प्रतिबंधित करता है। ये बाबू जो थ्योरी है मानव के दुर्व्यापार, मानव का जो दुर्व्यापार है, इसकी अवधारणा बहुत डीप में है, इसका कॉन्सेप्ट बहुत डीप में है। मानव के दुर्व्यापार के तहत भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने समय समय पर निम्नलिखित को शामिल किया है। मानव के दुर्व्यापार के तहत ही बलात्श्रम, बलात्श्रम मतलब होता है बाबू व्यक्ति की इच्छा के विरुद्ध कार्य लेना। भारत में याद रखिएगा, अगर आपका काम करने का मन नहीं है तो किसी की औकात नहीं है कि आपसे कोई जबरदस्ती काम करा ले। क्यों? क्योंकि अनुच्छेद तेईस के तहत यह आपका मौलिक अधिकार है। बेगार, भारत में बिना मजदूरी दिए कोई आपसे कार्य नहीं ले सकता, ठीक है ना। आपने पता लगे मेहनत की और कोई आपसे कहे हम आपको मजदूरी नहीं देंगे, तो याद रखिएगा वो आपके मौलिक अधिकार का उल्लंघन कर रहा है, और उल्लंघन कर रहा है तो इससे क्या होगा, इससे बाबू ये होगा, आपको दो ब्रह्मास्त्र देता है भारतीय संविधान। अनुच्छेद बत्तीस का प्रयोग करिए और सीधा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जाइए, सीधा देश के सबसे बड़े न्यायालय में आवेदन करने का अधिकार देता है, यानी कि आपको सर्वोच्च न्यायालय की शरण में जाने का अधिकार देता है। जबकि भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत कोई भी नागरिक जो है हाई कोर्ट में की शरण में जा सकता है। तो अगर भारत में कोई भी, कोई भी का मतलब बाबू चाहे भारत सरकार हो, चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, चाहे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हो, चाहे कोई भी हो, एनीबडी, चाहे इलाहाबाद विश्वविद्यालय हो, चाहे जब जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय हो, चाहे इलाहाबाद का जिलाधिकारी, कोई भी, nobody under this territory of this country, भारत राज्य क्षेत्र में कोई भी आपके मौलिक अधिकारों के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि मौलिक अधिकारों के संरक्षक हमारे देश की न्यायपालिका है। और जब मैं न्यायपालिका की बात करता हूं तो उसका मतलब सिर्फ और सिर्फ दो बातों से है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट। याद रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट आप अनुच्छेद 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं और 226 के तहत हाई कोर्ट। तो इसका राइट आंसर है बाबू अनुच्छेद 23। अनुच्छेद 23 के तहत बलात्श्रम को भी प्रतिबंधित किया गया है, बेगार को भी प्रतिबंधित किया गया है, स्त्रियों और बच्चों का अनैतिक व्यापार, immoral trafficking men and women, ठीक है ना, स्त्रियों एवं बच्चों का अनैतिक व्यापार को भी इसी के तहत लाया गया, प्रतिबंधित किया गया। विकल्पों पर बात करें अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 20 अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में, अपराधों के लिए बाबू समय का अभाव, हम लोग प्रॉपर कल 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 से 2 से 3 ताबड़तोड़ बैटिंग करेंगे। ऐसी बैटिंग कि इंडिया के किसी भी कोने में आपको पॉलिटी, भारतीय संविधान और राज्य व्यवस्था नहीं मिलने वाली है। और इसीलिए मैं कहता हूं एके है तो ओके है। तो इसको जितना ज्यादा ज्यादा ताबड़तोड़ हो सके बाबू, इतनी बेहतर गुणवत्ता एक आपको एक प्लेटफॉर्म पर मिल रही है। इससे सौभाग्य की बात और कुछ नहीं हो सकती है कि एक साथ पूरे ऑल इंडिया के टॉप क्लास की टीम एके में आ चुकी है और इसीलिए एके है तो ओके है, ठीक है ना, आपको सिलेक्शन तक गारंटी के साथ पहुंचाएंगे। तो इसका राइट अनुच्छेद 20 अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण, protection in respect of conviction under the provision of of offences under the provision of article 20। अनुच्छेद 21 बाबू प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण की बात करता है। अनुच्छेद 21 प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण की बात करता है। Protection of protection of life and life and personal liberty under the provision of part 3 article 21। भाग 3 अनुच्छेद 21 के अंतर्गत प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 22 जो है वह कुछ दशाओं में, याद रखिएगा, कुछ दशाओं में, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण का प्रावधान किया गया है। Protection protection against protection against arrest and detention in certain cases under the provision of part 3 article 22। भारतीय संविधान के भाग 3 अनुच्छेद 22 के तहत कुछ दशाओं में, सभी दशाओं में नहीं, ठीक है ना, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण का प्रावधान किया गया है। तो जैसा कि आपसे वादा किया गया था बाबू, समय का थोड़ा सा अभाव, हम लोग कल से 2 से 3 प्रॉपर अधिकारी बैच में मिलेंगे। अधिकारी बैच यानी कि आपको अधिकारी बनाकर ही छोड़ेंगे। क्यों? क्योंकि आपको समीक्षा अधिकारी 11 फरवरी को एग्जाम लगा है और जो कि एग्जाम करवा रहा है UPPSC, UPPSC Uttar Pradesh public service commission करा रहा है। तो समझ लो, दिमाग खोल लो, दिमाग की बत्ती जला लीजिए। तो बाबू कल जो है हम लोग थोड़ा सा इसको रिवीजन करेंगे, क्योंकि समय का अभाव है। कल हम लोग इस पर एक बात समझ लीजिएगा, जैसे मैंने कहा कि आप लोग संविधान और राज्य व्यवस्था पर गाना गाएंगे, वो कैसे गाएंगे बस एक लाइन में समझ लीजिएगा। संविधान और राज्य व्यवस्था पर तीन तरह से आपको बताया जाएगा हर हर चीज को। पहले आपको अच्छे से जबरदस्त लेवल के साथ आपको समझाया जाएगा, फिर जो आप की पॉइंट्स जो नोट किए होंगे, जो की पॉइंट्स नोट किए होंगे, लास्ट में उसी बात को दोहराया जाएगा। तो बाबू मैं आपसे इतना वादा करता हूं सपना आप देखिए, जितना चाहे उत्तर प्रदेश में कांस्टेबल बनना हो, चाहे उत्तर प्रदेश में सब इंस्पेक्टर बनना हो, चाहे आपको आपको जो है समीक्षा अधिकारी बनना हो, चाहे एसडीएम बनना हो और चाहे यूपीएससी, सपना आपका, मेहनत A K Education की। ये मेरा वादा है एक बेहतर टीम के साथ, ठीक है ना। और याद रखिएगा, मैं आपसे कह चुका हूं कि एके है तो ओके है। तो एक बात याद रखिएगा, प्लीज जल्दी से जल्दी, अगर सबसे पहली बात क्लास आपको कैसी लगी जल्दी से आप उसको कमेंट बॉक्स में बताएं। और फिर से मैं कहूंगा, आपकी जिम्मेदारी बनती है कि A K Education इतना ताबड़तोड़ टीम के साथ आपको सिलेक्शन दिलाने के लिए उतर चुका है, तो जल्दी से जल्दी इसको लाइक करो, सब्सक्राइब करो और ताबड़तोड़ शेयर करो। तो बाबू आज के लिए बस इतना ही, कल हम लोग इसको पहले रिवीजन करेंगे, फिर क्लास को आगे बढ़ाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much. AK है तो ओके है।